को ये देखिए दूध बढ़ रहा है लगातार। अगर हम रख दें क्या कहते हैं पलाश के पेड़ के नीचे तो ये दूध बढ़ेगा। ये देखिए कैसे ये दूध बढ़ता हुआ नज़र आ रहा है, ठीक है, खोलता हुआ नज़र आ रहा है। ये लगातार दूध बढ़ रहा है भाई साहब, लगातार दूध बढ़ रहा है। ये पेड़ के नीचे रखने से बढ़ रहा है। तो पहले ये देखिए ये थोड़ा सा बढ़ गया और भी ये दूध थोड़ा और बढ़ गया है। ये पेड़ के नीचे रखने से दूध बढ़ रहा है। दोस्तों नमस्कार, मैं हूं राजदेव और आप देख रहे हैं हमारा चैनल raj yayaver। आज के इस कार्यक्रम में हम बात करेंगे सफेद पलाश के बारे में। कई वीडियोज वायरल हो रहे हैं जिसमें ये बताया जा रहा है कि सफेद पलाश के तने में अगर हम किसी तांबे के तार को डाल दें तो कुछ एक मिनट में वो गल जाता है, और इसके नीचे अगर दूध रख दें तो वो अपने आप बढ़ जाता है। तो हम इस सच्चाई को जानना चाहते हैं और इसीलिए हमने इस वीडियो को बनाया है। यहाँ पर हम आए हुए हैं। ये जो आप पीछे देख रहे हैं ये सब सफेद पलाश का एक पेड़ है और इसमें हमने ये देखिए यहाँ पे हमने एक तांबे का तार ये देखिए डाला हुआ है। ये तांबे का तार हमने डाला हुआ है। हम देखना चाहते हैं कितनी देर में ये तार गलता है, ठीक है। तो देखिए हमने ये ये हम आपको दिखा दें कि ये एक तांबे का तार है जिसे हमने डाला हुआ है और साथ ही इस पेड़ के नीचे ये देखिए यहाँ पे हमने दूध रखा हुआ है, ये दूध भरा हुआ है। हम देखना चाहते हैं कि कितनी देर में ये दूध बढ़ता है और ये तांबा देखिए कैसे पिघलता है। क्या ये तांबा पिघल जाएगा? क्या ये वैज्ञानिक बात है? या फिर ये दूध बढ़ जाएगा? क्या ये वैज्ञानिक है? दोनों में से क्या विज्ञान कुछ कहता है? अब हम आ जाते हैं विज्ञान से परे अध्यात्म की बात करें तो बहुत सारे धर्म ग्रंथों में पलाश के, पहले पलाश के पेड़ को आपको दिखा दें ताकि कहीं कन्फ्यूजन नहीं रहे कि ये पलाश का पेड़ नहीं है। ये देखिए पलाश का ही पेड़ है। कुछ कुछ वीडियो जो दिखा रहे हैं वो गलत दिखा रहे हैं, वो पलाश के पेड़ को नहीं दिखाते, किसी और पेड़ को दिखा देते हैं, उसमें कुछ ना कुछ डाल देते हैं और आपको बताते हैं कि वो ये पलाश के पेड़ में कुछ कर रहे हैं प्रयोग। देखिए बगल में भी पलाश का ही पेड़ है और इसमें आसपास भी बहुत सारे पेड़ हैं जो पलाश के हैं। ये देखिए ये जो पेड़ सामने नज़र आ रहा है वही पलाश का ही है। साथ ही उधर भी जो है ये देखिए ये जो है ये भी पलाश का ही है और उधर दूर से भी नज़र जो आ रहा है, ये फोकस नहीं कर पा रहा है इसको कैमरा। हाँ ये देखिए ये पलाश का ही पेड़ है। तो बहुत सारे पेड़ जो हैं यहाँ पलाश के हैं, लेकिन सभी लाल यानी कि श्वेत पलाश यहाँ कोई नहीं है, सब यहाँ लाल पलाश हैं। ये एक हमें श्वेत पलाश मिला है जिसको भाई लोगों ने बताया, हमने भी देखा इसका फूल को। अभी हालांकि फूल का समय नहीं, हम आपको नहीं दिखा सकते। तो ये सफेद पलाश का ही पेड़ है जिसमें ये हमने अभी तक डाला हुआ है। कहते हैं तुरंत में ये गल जाता है। देखिए अभी तक इस पर कोई परिवर्तन नहीं हुआ है।
और नीचे दूध आता है, देखते हैं दूध पर क्या असर पड़ता है। देखिए दूध वैसा ही का वैसा ही पड़ा हुआ है। ये दूध भी देख रहे हैं और ये तांबे का तार भी जस का तस पड़ा हुआ है। हम आपको बता दें कि पलाश के, सफेद पलाश के बारे में बहुत सारे धर्म ग्रंथों में बहुत सारी बातें लिखी हुई हैं। एक बहुत ही मशहूर और आज से मतलब कह लें करीब पाँच हज़ार साल पहले की किताब है काकचंडीश्वर। काकचंडीश्वर को संपादित किया था, आ, कहते हैं स्वयं ब्रह्मा जी ने संपादित किया था उसको, और बाद में ये जो है सो अभी तक के अस्तित्व में है। और चौखम्बा विद्या भवन ने इसको छापा हुआ है, इसकी हम प्रतिलिपि आपको इसमें लगा रहे हैं, आप भी देखें। और ये उसके पेज नंबर सैंतीस में सफेद पलाश के बारे में जिक्र है और उसमें कहा गया है कि अगर इसके धूप में सुखाया हुआ चूर्ण, आप नहीं, इसमें क्या लिख रहा है कि फल फूल और पत्ता जो है वो उसका सूक्ष्म चूर्ण बना करके गाय के दूध के साथ अगर सेवन किया जाए तो केवल दूध पीते ही पी, भगवान शिव के सामने दूध पीने से मनुष्य जो है सो बलि हो जाता है और वो सोलह साल का हो जाता है। इस तरह की बातें हैं, ये बिल्कुल अध्यात्म से जुड़ी हुई बातें, इसको हम कुछ देर के बाद करेंगे, लेकिन हम बराबर दिखा रहे हैं। इस पर देखिए कोई असर नहीं हुआ, इस पर देख रहे हैं कोई असर हो रहा है, कुछ भी नहीं हो रहा है, जस का तस वैसे ही पड़ा हुआ है, जबकि ठीक इस पलाश के अंदर में तने में धंसा हुआ है। ये दूध भी देखिए, दूध भी जस का तस वैसे ही पड़ा हुआ है, इस पर कोई असर नहीं हो रहा है। फिर वो लोग कैसे दिखाते हैं दूध बढ़ता हुआ, एक ट्रिक है, वो ट्रिक आपको हम दिखा रहे हैं। देखिए भाई, ये तो लग रहा है ऐसा दूध बढ़ ही रहा है, लग रहा है ना, ये लगता है ऐसा दूध बढ़ रहा है, लगातार लग रहा है जैसे कि दूध बढ़ता ही जा रहा है। उसमें क्या करते हैं, वो पहले से ही कुछ ना कुछ डाल के रखते हैं, ठीक है। ये देखिए, और ऐसा लगता है हम लोगों को, ये देखिए दूध बढ़ रहा है लगातार। अगर हम रख दें क्या कहते हैं पलाश के पेड़ के नीचे, तो ये दूध बढ़ेगा, ठीक। लेकिन ये सारा ट्रिक है, ये सारा ट्रिक है, कोई दूध बढ़ने वाला नहीं है। इस पे इनो वो लोग डालते हैं और इनो को डाल करके वो दूध बढ़ता हुआ दिखाते हैं। जैसे इसमें इनो डालेंगे ये दूध बढ़ता हुआ दिखना शुरू हो जाएगा। ये देखिए, ठीक है, कोई दूध बढ़ नहीं रहा। इनो चूंकि पड़ा हुआ तो थोड़ा सा ये बढ़ जाता है, ये देखिए, ये थोड़ा सा दूध बढ़ जाता है और कोई असर नहीं होता भाई साहब। किसी भी हाल में हम जब डाल दें, क्या कहते हैं, अगर पेड़ पेड़ के नीचे रखें तो कोई दूध बढ़ने वाला नहीं, वो जितना इनो डालेंगे उतना ये बढ़ेगा, उतना थोड़ा सा फेन उसमें आएगा और लोगों को लगेगा कि दूध बढ़ रहा है। ये ट्रिक होता है लोगों को बेवकूफ़ बनाने का, और वो लोग बेवकूफ़ बनाते हैं, अपने सामान को बेचते हैं। ये देखिए कैसे ये दूध बढ़ता हुआ नज़र आ रहा है, ठीक है, खोलता हुआ नज़र आ रहा है। ये लगातार दूध बढ़ रहा है भाई साहब, लगातार दूध बढ़ रहा है। ये पेड़ के नीचे रखने से बढ़ रहा है, ऐसा वो बताते हैं। अब आइए इसके बारे में बात करते हैं। यहाँ पे अभी तक देखिए ऐसे ही का ऐसे पड़ा हुआ है, कोई भी इसमें परिवर्तन नहीं हुआ है। मेरे मित्रों, ये वैज्ञानिक तथ्य है कि किसी भी हाल में किसी भी पेड़ के तने को अगर हम उसमें डाल दें तांबा तो उस पर कोई असर नहीं होगा, वो नहीं गलेगा। ये देखिए जस का तस पड़ा हुआ है तार, कुछ भी इस पर असर नहीं हुआ है, ठीक है। वो क्या करते हैं कि यहाँ जो इस जगह में है, पहले वो लोग थोड़ा सा डाल देते हैं मोमबत्ती और इस तार को तार को थोड़ा गर्म करके डालते हैं। इससे क्या होता है, तार नीचे गिर जाता है और वो हर जगह ये बताते चलते हैं कि पलाश, सफ़ेद पलाश के तने में तांबा डालने से तांबा पिघल जाता है। तो पहले ये देखिए, ये थोड़ा सा बढ़ गया और भी, ये दूध थोड़ा और बढ़ गया है। ये पेड़ के नीचे रखने से दूध बढ़ रहा है ऐसा लगता है, लेकिन होता नहीं। पहले इसमें इनो डाल देते हैं वो लोग, इनो डालने के बाद में आपको दूध बढ़ता हुआ दिखाई देता है सब। अब आइए बात करते हैं काक चंडीश्वर की। काक चंडीश्वर में इसके बारे में क्या लिखा है, सारी चीज़ें हम स्क्रीन में दिखा रहे हैं, जो उसमें लिखा हुआ है वही हम आपको बता रहे हैं। भाई ये देखिए, ये है काक चंडीश्वर कल्पतंत्रम। इसे श्री कैलाशपति पांडे ने संपादित किया है और चौखम्बा संस्कृत संस्थान ने इसे प्रकाशित किया है। हमने आपसे पहले ही कहा कि ये सदियों पुराना किताब है और इस पर हमारे धर्म ग्रंथों का बहुत बड़ा प्रभाव है। इस धर्म को, इस ग्रंथ को बड़ा ही पवित्र माना जाता है और इसको सत्य का प्रतीक भी माना जाता है। माना जाता है इसमें जो लिखी हुई चीज़ें हैं वो सही हैं। तो आइए इसके जो श्लोक हैं उसको हम देखते हैं एक बार। काकचंडीश्वर के पेज नंबर सैंतीस में श्वेत पलाश के बारे में लिखा है और श्लोक संख्या एक कहता है कि पत्र, पुष्प और फल का ग्रहण करके सूक्ष्म चूर्ण करें और गाय के दूध के साथ एकाग्र होकर भक्षण करें। जो नित्य दूध मात्र का आहार करते हुए मनुष्य बलि और पलित हो सकता है और सोलह वर्ष की आ, का शरीर धारण करते हुए तीन सौ सालों तक जीवित रह सकता है। मतलब वो फिर से जवान हो जाता है, फिर से बच्चे वाला उसका शरीर हो जाता है और तीन सौ साल तक जीवित रहता है। और आगे देखते हैं, इसके श्लोक संख्या चार में लिखा है, उसके फूल का रस और गंधक भावित करें, उससे लिप्त सूक्ष्म पत्रों को यानी कि पत्तों को पुट पाक करने से स्वर्ण बन जाता है। आगे पांचवें नंबर श्लोक में है, उसके बीज के तेल और गंधक से अच्छी प्रकार मर्दित कर उसके बत्तीसवें अंश कल्प से पारद स्वर्ण हो जाता है। पारद मतलब होता है जिसे हम लोग पारा कहते हैं, वो स्वर्ण में बदल सकता है। अब ये इसमें लिखा है, हमें नहीं मालूम इस बारे में बहुत ज़्यादा, हम इसके बहुत बड़े विशेषज्ञ नहीं हैं, जो इसमें लिखा है हम आपको वो बता रहे हैं। आगे आते हैं और वो है आ, इस किताब का श्लोक छः, श्लोक संख्या छः में लिखा है, श्वेत पलाश के पंचांग को चूर्ण करके मधु के साथ एक कर्ष प्रमाण में नित्य भक्षण करने से व्याधि, मृत्यु और वार्धक्य दूर करता है। अंत में जो सातवां श्लोक है, जरूर इसको आप ध्यान से देखें। इसमें लिखा है, स्पर्श मात्र से ब्रह्मा के आयु पर्यंत सिद्धि होती है, इसमें कोई संदेह नहीं। अब आपको फिर से हम एक बार याद दिला दें कि ये जो काकचंडीश्वर कल्पतंत्र है वो माता पार्वती को भगवान शिव ने सुनाया था और शिव ने कहा था, इसमें कोई संदेह नहीं, मतलब कोई न कोई उनकी बात में दम जरूर होगा, इसमें कोई संदेह नहीं है। तो भाई साहब, मेरे इस वीडियो बनाने का मतलब एक ही था कि आप इस अज्ञानता से निकलें कि किसी भी पर सफ़ेद पलाश के पेड़ के नीचे अगर दूध रख दें तो बढ़ जाएगा, नहीं बढ़ेगा। वो ट्रिक होता है जो आपको दिखाते हैं, बेवकूफ़ बनाते हैं आपको अपने सामान को बेचने के लिए। इसमें अगर हम तांबे का तार डालेंगे तो वो भी नहीं गलेगा, ठीक है। रह गई बात, इसमें जो आध्यात्मिक शक्तियां हैं वो बहुत हैं। इसके छूने मात्र से, काकचंडीश्वर में लिखा है कि इसके छूने मात्र से ब्रह्मा की सिद्धि हो जाती है, जैसा आपने देखा अभी स्क्रीन पे। तो ये, ये संभव है, ये हो सकता है जो ऊपर ये शक्तियाँ हों इसमें हों, लेकिन कोई वैज्ञानिक शक्ति इसमें नज़र नहीं है जिस तरह से बताते हैं लोग। हमारा उद्देश्य केवल मीथ को तोड़ना है, जो झूठ है उसको, आ, उसका पर्दाफाश करना है। पत्रकार होने के नाते हमारा ये फ़र्ज भी है, कर्तव्य भी है। आप सबसे आग्रह है कि आप इस वीडियो को फैलाएं ताकि सब लोगों में, जितने भी लोग हैं इसको देख रहे हैं, उसमें सच जो है उसका, वो, उसका प्रसार हो सके। अगर वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर इसको शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को। बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।